ट्यूब रोज कर्प्रोडेशन में मैं आपका स्वागत करता हूँ आए स्टार्ट करते जर्मनी के बारे में बात करेंगे जितने सरे आप एक्सपोर्टर हो इंपोर्टर्स हो जर्मनी को एक्सपोर्ट करना चाहते है या जर्मनी से इंपोर्ट करना चाहते हो तो मैं लिए टोपिक है वीडियोज में ला रहा हूँ एक्सपोर्टर के लिए भारत के एक्सपोर्टर के में ला रहा हूँ अगर आप एक्सपोर्टर हो और जर्मनी को एक्सपोर्ट करना चाहते हैं तो जर्मनी के उपर मैंने काफी सरे वीडियोज ला रहा हूँ आपके लिए ताकि गर गेट करके जर्मनी को एक्सक्पर्ट करना स्टार्ट कर सकते हैं कुई कि जर्मनी मैं ज़िशником बताते रहता हूँ पाव और हांसे योभर का आःए और यहांगा प्रपूलेसन भी जदा है और यहां पर लोगों कि ऑट पर्शेशन्ंग पवर्ट ज़्यादा है अगर तो इससे पहले मैंने जो वीडियो में बताया था आपको जर्मनी के बार में मैं जर्मनी का जो इतने सारे इंपोर्टान वेबसाइट बताया दिया डिरेक्टरी जैन्ड येलो पेजस बीटीबी ट्रेट पोर्टल्स तो उनमें से आप जाके रेजिस्टर कर सकते हैं करके और आपको मैं भी बता दिया जर्मनी का न्यूजपेपर के बार में बता दिया तो आज बात करेंगे जर्मनी का सर्च इंजिन के बार में तो सर्च इंजिन क्या है सर्च इंजिन है वान टाइप ऑफ ओन लाइन प्लाक्ट्फोम है जहां पर ग्लोबाल कंपनीज ग्लोबा मैं पहले बता चुका सर्च एंजिन के बारे में दुनिया का वर्ल्ड में टॉप 55 सर्च एंजिन से 25 सर्च एंजिन है, वर्ल्ड वाइड, उनमें से गूगल जो है अमेरिका का number one site है, वर्ल्ड वाइड है उनका Google का जो website, search एंजिन, और सेकंड में आता है यांडेक्स.ru रोशिया का है यांडेक्स.ru और चाइना का है बाइडू ये भी वन टाइप अफ सार्चिंज ने चाइना का तो आज हम बात करें के गूगल के बारे में तो गूगल जो है वर्ल्ड वाइड है गूगल है वर्ल्ड वाइड और गूगल को वर्ल्ड का बड़े बड़े जो economy है बड़े बड़े economy के साथ दिया है I mean divide किया हुआ है economy economy का बड़े country का Google का search engine को divide किया हुआ है तो आज हम बात करेंगे कि Germany में कितने सरे search engines है जो आपको मदद करेगा export order पाने के लिए तो आपको क्या करना पड़ेगा आपको जिन website का नाम बता रहा हूँ आप पहले इन website को आपका computer laptop में और आपका notebook में लिख लेजिए तो पहला है google है google.de www.google.de उसके बाद है Alexilar AOL Balinet Alta Vista Dyno MSN Likos तो वान से बाद है Google Alexilar AOL Balnet Alta Alta Vista Dyno MSN and Lycon मैंने आपको लिस्ट करके बता दिया Germany का जितने सारे important search engine तो number one बता दिया google.de google.de तो और बाद में AOL है और Alta Vista है तो यह सब search engines है तो आपको क्या करना पड़ेगा आपको अगर website ready है तो आपको website को इनी website में जाको register करके submit करना पड़ेगा submit करने के बाद आपको जो website है website में आपको company details है तो आपको website इनी search engine में list हो जाएगा add हो जाएगा add होने के बाद क्या होगा Germany में जितने सारे search engine में होने के बाद आपका website जर्मनी entire Germany में यह आपको list हो जाएगा तो जर्मनी में जो लोग है बायर्स, ट्रेडर्स और आम पॉब्लिक बेनिफेक्टर्स जितने सारे जर्मनी के लोग कुछ भी ढूडने के लिए, कुछ भी पाने के लिए, सर्च करने के लिए, पढ़ने के लिए तो इन्य वेबसाइट को सर्च करते हैं, यह जो जितने सारे सर्च इंज बता दिया, Google के जो गुगल पे है, फोन पे है, भी में है, तो इससे जितने सारे आप एक्जाम्पुल आप Google पे हैं, कहीं Google पे नहीं है, तो आप फोन पे कर ले तो फोन पे Google पे और यह सुब इंटरनली कनेक्टेड है, पाटनर टाइप में काम करते हैं, ठीक है ना, जितने सारे एओल, अ कही हिं भी Germany एंटायर जर्मनी के अंदर कहीं भी कोई भी परसन कोई भी लोग उन्लाइन में सेर्च करेगा तो आपका कमपनी में शर्च इंजनरियों उन्हों को दिखाई कंपनीज तो गार्मेंट मैनिफेक्ट्रिंग कंपनी में चाइनीज चाइना भी चाइना में बहुत सरे लोग है चाइना में बहुत सरे कंपनीज है चाइना थाइलांड है इंडिया है पाकिस्तान है विएतना में लाओस है मलेशिया है तो यह जो कंट्रीज का नाम बहुत है यह leading manufacturer है garments का, number one China है, second में है, India, third में है Bangladesh, Vietnam है, Laos है, Pakistan है, तो यह जो leading manufacturer of garments तो जो buy करेगा garments buy करेगा, Germany या योरोप में कोई भी जगा पे कोई भी country से जो garment buy करना चाहते हैं, उनको मालूम है, garments कहां से सस्ता में मिलेगा, आइदर उसको चाइना में मिलेगा, इंडिया से मिलेगा, उसको बंगलादेश से मिलेगा, उसको पाकिस्तन में मिलेगा, उसको विएतनाम से मिलेगा या लावस में मिलेगा, तो इन countries में मिलेगा, उनको सस्ता में, तो लिख सकता है, government manufacturer, या garment manufacturing companies, या garment वेबसाइट उनको दिखाए देगा सर्च में Google सर्च में दिखाने के बाद उसके अपर उसके अपर क्लिक करेगा क्लिक करने के बाद उनको आपका कंपनी दिखाए देगा फिर आपको आपको इंपोर्टन यहां जितने सारे वीडियो में आपको बताते हैं तो आप उसको फोलो करिए अगर आपको मालूम नहीं है तो आपको डिजिटल मार्केटिंग कंपनी को इड़ करिए या जिसको कंप्यूटर का काम मालूम है और आपको इस टाब रिक्रूट कर सकते हैं तो बहुत इंपोर्टन है जितने सारे सर्च इंजिन बता दिया इन सर्च इंजिन में जाकर आपको वेबसाइट को एड़ कर लिजे अगर वेबसाइट लेडिन नहीं है फिर भी आप आपका कंपनी का नाम आपका आफिस का अड्रेस आपका वाट्स अफ नंबर बेगरा बेगरा एड़ कर सकते हैं अगर आपको वेबसाइट रहेगा तो बहुत अच्छा है कि वेबसाइट को डाइरेट सर्च इंजिन कैच करता है और इमिडियेटली वो क्रॉल करता है और जब तक आपका वेबसाइट वैलिड है जब तक आपका वेबसाइट लाइव है तो व कमपनी को या आपका वेबसाइट को रेजिस्टर करके सब्मिट कर लिजे ताकि आपको इन दा फ्यूचर ज्यादा से ज्यादा आपको एक्सपोट का ओरन मिलेगा मैं आशा करता हमारा यह तपिक आपको अच्छा लगा तपिक को वीडियो को लाइक करिए चानल को सब्सक्र आपको यह तरन को वीजा है झाल झाल